आपका नमस्कार मेडम जलाद नमस्कार leaking हमारी मेडम बिमारें आपने ड़वार बताया गउनध जामनुका गौंदु तो उनको मैडम को जो पहले तो बाएं पैर में दर्द रहता था अब लेकिन बाएं पैर में दर्द पढ़ गया और उनको कबच गिराने लगा और एक डॉक्साब वो वीकनेश बहुत कमजोरी बहुत मैसुस करती है अच्छा दवाई में उनकी इंग्ल बिल लेती है एक टाइम पर लेगिन उसके बहुत प्रेशान है मैडम की तरफ से तो पूरी दुनिया परेशान है हम भी परेशान रहते हैं कभी उसको कोई तकलीफ हो जाती है अपनी तकलीफ की परवा नहीं होती असल में मर्द अपनी बीवी को बहुत पहबत करता है हलांकि बीवी को शिकायत ही रहती मेरा ये खयाल नहीं करा मेरी जिन्दगी खराब कर दी मेरी तो इत्ते अच्छे रिष्टे थे इत्ते अच्छी वोती बरहाल इन बात में कोई एहमियत नहीं है हाँ देखिए ये जो गौंसिया इननों खाया है वो एक टांग का चला गया दूसी टांग में शिरू हो गया ऐसा होता है नस्वों का मर्ज होता है दरसल वो ये भी कुछ दिन में चला जाना चाहिए सबसे जादा शूगर की परिशानी है और इंसुलील लेने के बाद भी इतनी है तो फिकर की बात है इन्फेक्शन अगर हो पेट में उसका इलाज कराए इतनी शूगर नहीं होनी चाहिए अपने डॉक्टर से ही इलाज कराए कुछ भी कराए नेकि शूगर कंटोर लगके औ और ये तो अभी आपने इलाज शुरू किया है कुछ दिन बाद ये भी अच्छा होना चाहिए दूसरे टांग में आ गया है कमर में है दरसल इनके मर्स मरस जो है कमर में है और वो एक साइट के ठीक हो आप दूसरे साइट का भी ठीक होगा ऐसा वेस्टन टॉयलेट का इंत जो के बल जाडू पहुचा ना करने दे कुछ दिन और जो भी मुमकिन और इलाज हो जिसका भी करें लेकिन ये सब दो वाते जरू करें के वेस्टन टॉयलेट और बहुत महनत ना करने दें खास दूर पर जाडू पहुचा थोड़ा इंतिजार करें अपने डॉक्टर की भ होना मुमकिन है जी कब्स कमजोरी हादी कब्स जिनको रहता है और उनको कमजोरी लगती है और जिनको इतनी शूगर हो उनका पेट इंप्रेस होता ही है और अक्सर पेट में इंफेक्शन होता है जाज भी करा सकते हैं के इंफेक्शन कितना है वरना इंसुलीन लेने के आपके जो भी फैमिली डॉक्टर हैं उनसे भी पूरा मश्वरा लें और हो सकता है आपको इंसुलीन की डोज बढ़ानी पड़े पेट के लिए बेल का मुरब्बा दो लेना दो के खिलाना इनको मीठा होता है या अरंडी का तेल एक चमच पिलाएं और उस पर एक गलास गरम गरम चाय या पानी पिला दिया करें दिन में एक बार या दो बार तो इससे इनको पेट में भी आसानी मुम्किन है